असलामू अलेकुम, मैं जुलेखारफा, जुलेखास किचिन से, तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से एकदम प्लेन सिंपल चिकिन के साइन्विचेज, बच्चों को बहुत ही पसंद आएंगे, और आपको भी बहुत पसंद आएंगे, बड़ों को भी बहुत पसंद आ दाल दीजिए, पानी पॉना या आधाकब दाल दीजिए, मैंने पॉना दाला है, चुटकी भर नमक दालिएगा, और एक छुटा चैका चमाचादरग लसन का पेस्ट दाल कर, सबसे पहले चला लीजिए, चूला फास्ट आज पर चालू कर दीजिए, उसमें उबाल आजान जब तक चिकन पक रही है, यहां साइट के जो कठे हैं, इस तरीके से चूरी की मदद से निकाल निकाल कर साइट पर रगते जाएं, ऐसे यह देखे, सारे बन गए ना, चलिए कुछ देर बाद यह देख लीजिए, इसमें पानी है, थोड़ा बहुत ग्रीवी दिख रही है आपको तो चूला फास्ट आचकर उसे सुखा लीजिए, इस तरीके से बार-बार चलाते रहीएगा, चिकन आप चेक कर लीजिए, गल गई है केने तो यह देखी है, मैं देख रहे हैं, मैं तोड़ते जा रही हूँ, मतलब चिकन तूट रही है, असानी से मतलब गल चुकी श्रेट कर लीजिए, जितना आप अच्छे से श्रेट कर पाए, एकदम बारिक बारिक श्रेट कर लीजिएगा, एकदम मोटे मोटे पीस मत रखेएगा, बहुत अच्छा बारिक श्रेट कर लीजिए, ऐसे, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा बारिक श्रेट कर लिया है मैंने अब इसमें दाल दीजिए वानफोर चुरे चैका चमच काली मिर्चों का पाउडर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए वैसे मैं नमक नहीं दाल रहे है क्योंकि चुटकी बर दाला था उतना ही बस है यह देखिए इसे साइड पर रख दीजिए अब जो ब्रेड कटे हुए कठे थे उनके ऊपर इस तरीके से मक्खन लगा दीजिए अरे मक्खन एकदम बिंदास लगाईएगा कंजूसी बिल्कुल भी मत कीजिएगा क्योंकि टेस्ट इसी से भी आना है तो इसी तरीके से सारे ब्रेड को लगा कर साइड पर रखते जाएं ऐसे अब मक्खन वाला जो साइड है ये देख सकते हैं उसके उपर ये जो हमने चिकन प्रिपेर करके रखिए इस तरीके से अच्छे से स्प्रेड आउट कर दीजिए अब आपने जितना डालना है आप दाल सकते हैं आपने देखा 500 gram के अंदर चार bread आसानी से आराम से लग गए है चिकेन सैन्विच बन गए है अब आप देख सकते हैं चारो और फैला देती हूँ मैं यहाँ पर भी और जो बचा कुछ है वो सारे में distribute कर दीजिए और यह देखिए चारो spread out कर दिया और यह जो अब मखल लगाओ हूए bread है इन्हें उससे धाग दीजिए ऐसे चलिए अब इसे बीच में से काट लीजिए तो आपको इस तरीके से त्रीकोन याने के triangle shape मिल जाएगा और यह आप देख सकते हैं बढ़िया से plain chicken sandwiches ready है इसे आप serve कीजिएगा tomato sauce याने के tomato ketchup के साथ या फिर आप chili sauce के साथ भी serve कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार से बनते हैं अब आप इसे plate के अंदर दालें मैंने यह देखिए एक तरीके से यह यहाँ पर मैंने बताई है दो टाइप की लगाना है अच्छा मैंने बोलने से इस्तमाल किया है यह वाली chicken की recipe sandwich के लिए आप चाहें तो with bones भी ले सकते हैं तो आप समझे ना 500 gram 300 gram तक with bones लेंगे तो 1500 gram तक आपको chicken मिल जाएगी और यह जो नम्मक आप चाहें तो adjust कर सकते हैं बट मैंने स्टार्ट में नम्मक बॉil करने में इसकादर दाला था कि नम्मक बराबर ही था तो मैंने नम्मक उपर से दाला ने और काली मिर्ज भी अब आपके इसाब से adjust कर लिजिएगा तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की अगर आप यह वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शिं में जरू शेय कीजिएगा अपने कमेंट्स में बहुत अच्छे लगए रेसिपी अच्छे लगए तो लाइक जरूर कीजिए और उससे जाद अच्छे लगए तो अपने फैमिली और फ्रेंज में इस वाले वीडियो के लिंक जरू फरवर्वर्ड कीजिएगा फिर से आजिर होंगी नहीं शानदार दमदार रेसिपी के साथ अंतल देन टेक केर लाफिस बाइ